भरत ने कुछ समय तक राज किया उसके बाद में महराज भरत जी अपने पुत्र को राजविशे करने के बाद भगवान का भजन करने चले गए लिकिन जब भजन करने चले गए तो इनकी आसकती एक हिरन में लग गई ये संचिम्त में आपको थोड़ा बता रही हो है इनकी आ सकती एक हिरन में लग गई तो हिरन का बच्चा एक दिन ने छोड़ करके हिरन के जुंडों में चला गया हिरनों के जुंडों में चला गया इने चोड़ गया तो इये हिरन की याद में उस हिरन के बच्चे की याद में महराज भरत जी अपना सरी छोड़ देते हैं अगली योनी इंहें हिरन की ही प्रात भी यह किपती नहीं कि धूरत arrangements में जुब शुमाफा भाक्व कि कज़ने के कि मरते समय Vy PD कि उन्त्यू स्वायन निखलती है अन्तिन का जो जुक्तिन होता है जो याद रहती है व्यक्ति की वो मादम उसी एयूनी में जाता है यसे हमें अबर Ó great love मरती समय हिरन की समृत रही कि याद रही तो बह्रत में अगले जनम में हिरन नहीं पर जब लिए हिरन बने हिरन बनकर भी इने अपनी पिछला जनम मेंने याद रहा अंत में इन्होंने हिरन वाला सरीर भी छोड़ दिया तीस्तरा जनम इन्हें फिर से मानम का मिला है मानम का मिला है लेकिन इन्हें अपने पिछले दो जनम याद रहे हैं रनवाला और भरतवाला तो इन्हों नहीं सोच लिया था कि अब हम इस संसार में फसने वाले नहीं हैं दो जनम में नहीं गमा दिये अब हमें नहीं फसेंगे छे कुछ हुई हो जा यह सोच करके इनकी पिता प्रहमण परिवार से हैं इनकी पिता सिखाते हैं कि बेटा आप कार करना सीख लो साधी विवा पढ़ना सीख लो लेकिन भरत जो हैं जो उनकी पिता जो कहते हैं उसके ठीक बिपरीद चलते हैं ठीक उल्टा चलते हैं वो सोचते हैं अगर ये सब कुछ मैंने सीख लिया तो मैं इसमें फज़ाओंगा और फज़ाओंगा फिर भगवान का भज़न नहीं कर पाओंगा जब ये पिता के ठीक बिपरीच चलने लगे तो इनकी पिता ने इने घर से निकाल दिया इनका नाम रख दिया जड़ भरत जड़ किसी कहते हैं जड़ में सोता है मूर्ख मूर्ख भरत इनका नाम रख दिया मूर्ख भरत अब तो ये भगवान के चिंतन में ही रहते हैं बन को चले गए भगवान के चिंतन में पागलों की तरह रहते हैं देखन में ये पागल से लगते हैं कोई नहीं समझ सकता कि इतने विद्वान है इन ये जड़ भरत जी ने राजा रहुगण जी को सत्ति का परम सत्ति का अपदेश दिया अंत में राजा रहोगड जी की आखे खुली और रहोगड जड़वरत की पैरों पर गिर गए इस कथा का सीर्षक में आपको बताओं इस सोट कथा में आपको क्यों कही है हमारी सनाता धरम में क्या है कि आजकल लोगों के हां गाय तो नहीं मिलेगी लिए कुट्ता जरूर मिल जाएगा बताइए कितनी लोग इस प्रांकण में ऐसे हैं जिनकी दरबाजी पर गाय पली हुई है जिनों नहीं गाय पाल रखिये जरा उपरहत करना लेकिन अक्षर कर देखने में आता है कि लोगों की दरबाजी पर गाय तो नहीं होगी कुट्ता जरूर होगा कुट्ता नहीं पालते हैं तो तो बहुत अच्छे हैं आप लोग बहुत आवार आपका हाँ we समक्रां एक हर आए कहँ सब्सक्राइब कर रुपिर एक नाम का बेटी लिखा हमार में रिख प्रुपाइब और पांच रुपेश्वार दिया यहां और ہाँ हमारे नाम लगा रहा है कि पेटी के रोटी पेटी ने हमारी बात आज कवामें रखे रहे हैं स्वाकर रोट दिया हुआ ऐसा हुआ मैं आपको बताओं परफ्षा दिया है इसमें 500 रुपए लिखे हैं जी कोई वात नहीं लेकिन इनों ने दिये 100 रुपए तो मैंने सुचा पैसे के पीछे किसी का मनोवल न गिराया जाए अगर इनोंने लिख दिये हैं तो मुझे बोलने में क्या जागा है सब भगवान देख रहा है ना फिर मैंने का इनका हो सकता है समर्पड ऐसा हो अंदर से कुछ ऐसा हो तो मैंने वो चीज न देख करके इनोंने जो इसलिए भूल रहे हैं